नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे इस YouTube channel पे। दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा कि रेलवे ट्रैक के पास ये एफएम लिखा हुआ होता है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिर ये एफएम क्या है और ये किस पर्पज़ से यहाँ पर लगाया जाता है। वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जो एफएम होता है इसका मतलब होता है Fouling Mark. ये एक पत्थर होता है या कंक्रीट हो सकता है जिसके ऊपर लिखा होता है। वाइट कलर की इसके ऊपर पेंटिंग की जाती है और ब्लैक कलर से एफ एम लिखा जाता है, मतलब कि Fouling Mark. हिंदी में बोले तो जाम पट्टी। दोस्तों, ये उस जगह लगाया जाता है जहां पर दो रेलवे ट्रैक या तो एक दूसरे से अलग होते हैं या फिर जुड़ते हैं। दोस्तों, ये सेफ्टी पर्पज से लगाया जाता है। दो जो ट्रैक होते हैं उनके बीच जो डायमेंशन है उसको मेंटेन करने के लिए दोस्तों यहाँ पर इसका उपयोग किया जाता है। अब ये सेफ्टी में किस प्रकार से काम आता है, सपोज कीजिए दोस्तों कोई भी ये एक रेलवे स्टेशन का सीन है जहां पर दोस्तों लूप लाइन और मेन लाइन दो लाइन आपको दिख रही है। यहां पर अगर कोई भी गाड़ी लूप लाइन में आती है जहां पर प्लेटफॉर्म होता है वहां पर रुकती है, तो अगर वो Fouling Mark क्लियर नहीं करती है, मतलब ये जो Fouling Mark बना हुआ है अगर इससे आगे नहीं जाती है गाड़ी, तो इससे एक बहुत बड़ी दुर्घटना हो सकती है। सपोज कीजिए यहाँ पर हम जो है ये एक गाड़ी को खड़ी कर देते हैं जिसने अपना Fouling Mark क्लियर नहीं किया है और पीछे से स्टेशन मास्टर किसी दूसरी गाड़ी को थ्रू निकाल देता है जो अपनी मैक्सिमम स्पीड से मेन लाइन से निकल रही है। तो जो स्टेशन पर खड़ी हुई गाड़ी है उसका अंतिम जो व्हीकल होता है, लास्ट व्हीकल, वो थ्रू जाने वाली गाड़ी के लोको से टकराएगा और ट्रेन का एक्सीडेंट हो जाएगा। तो ऐसी स्थिति से बचने के लिए रेलवे में जहां पर भी पॉइंट होते हैं या दो ट्रैक आपस में मिलते हैं, अलग होते हैं, वहां पर दोस्तों एफएम के बोर्ड यहां पर लगा दिए जाते हैं। और अगर किसी भी गाड़ी को लूप लाइन में लेना होता है, किसी भी प्लेटफॉर्म पे रोकना होता है, तो लोको पायलट और गार्ड आपस में वोकी टोकी के माध्यम से बात करते हैं कि Fouling Mark क्लियर हुआ है नहीं। Fouling Mark का मतलब है कि Fouling Mark से पहले अगर गाड़ी को खड़ा कर दिया तो दोस्तों यहाँ पर ट्रेन का एक्सीडेंट हो सकता है। तो Fouling Mark को क्लियर करने के बाद ही स्टेशन पर किसी गाड़ी को यहाँ पर खड़ा किया जाता है सेफली, ताकि जो गाड़ी है सेफली तरीके से खड़ी रहे। तो दोस्तों इस प्रकार से रेलवे के अंदर सेफ्टी पर्पज़ के लिए यहाँ पर एफएम Fouling Mark का यूज़ किया जाता है। बाकी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।